हेलो फ्रेंड्स, वेरी गुड आफ्टेनून, कैसे हैं आप सब, होप आप सब अच्छी होंगे जैसा कि आप लोगों को पता है, यह हमरी क्लास 12 की अकाउंट 10C की सीरीज चल रही है जिसमें आज हम चैप्टर 2 का कुशन नमबर 66 करेंगे जैसा कि आप जानते ही कि मैंने 65 तक कुशन अरड़ी अपने चैनल पर पढ़ा दिया है तो अगर वो आपको देखना है तो आप मेरी प्लेलिस जाके देख सकते हो, ठीक है तो आप लोगों के सुट्राबिलिटी के लिए मैंने कॉस्चन और सॉल्यूशन दोनों को अपने फोर शीट पर कर लिया है तक आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम ना हो और आपको एक फियर सॉल्यूशन मिल सके ठीक है तो आईए मैं अपना कॉस्चन स्टार्ट करते हैं, हमारा कॉस्चन क्या बोल रहा है, सॉल्यूशन करने के लिए मैं आप लोगों को भी यही सज्जिस्ट करूँगी कि पहले आप कॉस्चन अच्छे से समझा करो कुस्चन इतने ट्रिकी बना दिया है कि उते ही है कि एसी बात नहीं है थोड़ थोड़ा सब्स वyll자가 करें ब्लाइता है A and B are partners sharing profit and losses in the ratio of 3 to 1 A and B क्या थे partners थे एक firm में और वो लों profit और loss किस ratio में share कर रहे थे वो लों profit और loss 3 to 1 के ratio में share कर रहे थे following is the balance sheet of the firm as at 31st March 2015 यह क्या दिया हुआ है 31st March का उनका balance sheet दिया हुआ है A and B का दोनों का capital दिया हुआ है 1,000,000 रुपीस और drawings A का दिया है 12,000 बे का दिया हुआ है 6,000 और assets दिया हुआ है 1,000,000 रुपैर और यहाँ पर total दिया हुआ है 1,000,000 रुपीस ठीक है यह question मतलब अगर balance sheet दिया हुआ है इसका मतलब है यह closing की बात कर रहा है ठीक है closing की देखो फ्रेंड यहां पर मैंने एक कॉलम्म गलती से मिस हो गया यह है 90,000 रुपीज यहां पर और यह है 30,000 रुपीज ठीक है 90,000 और 30,000 गीवेन है यह जब बैलेंशीट की बात कर रहा है तो यहां इसका मतलब है यह इनका closing capital है ठीक है closing capital है फिर यहां पर question दिया हुआ है profit for the year ended 31st March 2015 to 24,000 was divided between the partners in their profit sharing ratio ठीक है मतलब वो साल का profit हुआ था 24,000 रुपीज जिसको क्या कर दिया और उन्होंने partners के बीच में distribute कर दिया ठीक है but interest on capital at the rate of 5% per annum and drawing at the rate of 6% per annum was inadvertently ignored ठीक है उसमें क्या को बोल रहा है कि partners को profit तो दे दिया लेकिन interest on capital जो उनको देना था वो देना भूल गए और जो उनसे interest on drawing लेना था वो लेना भी भूल गए ठीक है give the necessary general entry for the adjustment of interest interest on drawing may be calculated on average basis for six month ठीक है इसमें बोल रहा है कि पूरी balance sheet ना change करके आप adjustment entry पास करो और interest on drawing six month के लिए चार्ज होगा ठीक है six month के लिए चार्ज होगा तो आप हम क्या करते हैं इसका solution देखते हैं solution देखने पहले मैं आपको बात बताना चाहूंगी कि हमें interest on capital यहां पर निकालना है और interest on capital कभी हम क्या करते हैं closing capital पर नहीं निकालते हैं हम क्या करते हैं जो profit होता है उसको less करते हैं closing capital में से और जो drawing होता है उसको क्या करते हैं add करते हैं तो first of all यहां पर हमें capital दिया है 31st March का 90,000 और 30,000 तुपीस ठीक है अब हम इसमें से इनका profit जो है जो उनको already capital में added है वह क्या कर देंगे less कर देंगे ठीक है तो यहां पर profit 24,000 हुआ था और उनका profit sharing ratio कितना था उनका profit sharing ratio था 3 to 1 ठीक है इसमें के divide कर लेंगे the legal Спасибо difference 3 to 1 मतलब 3 x 4 और 1 by 4 ठीक है cvit 5 से करेंग तो एट गविया 4 थोञाड़े 4 2 243रा 164 nokia多 8 4 अब भी से multiply करेंगे तो आएगा 18000 मुझोट डारीक्ट मुल्टिप्लाइ करने का याद था मैं टेबल पढ़ने में थोगसा प्रॉब्लम होता है तो फिक है और क्या करेंगे यह आएगा 6000 इसका 18000 तो यहाँ पर आया थेखिए A का 18,000 और B का 6,000 ठीक है तो यह हमने less कर दिया तो after less ठीक है divide करने के बाद इनका amount कितना आया तो A का आया 72,000 और B का आया 24,000 ठीक हो अब बोल रहा है since drawings appear in the balance sheet it means that these have not been deducted from that the partner's capital so far hence in order to calculate the opening capital the drawings have not be added back रहीं कि पला है तो यह इसको इसको डेक्ट नहीं किया है तो यह किया है अभी तक लिए नहीं होगा इंटरस और गालेंगे तो इंट्रेस्ट आपिटल 5% जब हम क्या उयुक्त करें उब जाना था भाइव निकाल गांगे वापितना गए रहीं निकाला है। इंट्रेस्ट निवाइश्ट वन का जब आप परसेंड का जब 5 परसेंड निकालेंगे तो 57,00 का 5100, 520,000 के 575,000 के 525,000 का 5,000 तो 56,000 के डिवाइश्ट रिवाइश्ट आए 3600 के परसेंड आए इंट्रेस्ट बार्न कैपिटल एक का आयए और इसी तरह क्या आएगा जब आप किसका निकालोगे 24,000 का निकालोगे 5% 24 को आप क्या करोगे 5 upon 100 करोगे तो दो 0 से दो 0 गया 5 0 जा 0 5 4 20 का 0 पर 2 जाता है 5 जा 10 एक 12 1200 आया ठीक है तो A का आया 3600 और B का आया हमारा 1200 रुपीस ठीक है अब हम क्या करेंगे drawing का amount less कर देंगे because यह इनके लिए profit है लेकिन इनको drawing वाला तो देना है ना company को तो जो भी इनका drawing का amount आएगा 6% ठीक है उनके जो इनका drawing है उन्होंने कितना कितना withdraw किया था उसमें से हम क्या करेंगे इनका 360 रुपीस और 180 रुपीस क्या कर देंगे माइनस कर देंगे ठीक है ठीक है देखो हमारा क्या दिया है वह द्रॉइंग यहां पे given है 12,000 और 6,000 ठीक है 12,000 पे हमें कितना percent 6% के हिसाब से 12,000 पे हमें 6% के हिसाब से क्या करना है और 6 मंत के हिसाब से निकाल ला है ठीक है 6 by 100 करके और 6 by 12 करके तो आएगा 6 तू जा 12 तू थी जा 6 जबल 0 से डबल 0 गया ठीक है इसका 360 रुपीस वेट अ मिनट फ्रिंट्स हां इसका 360 रुपीस और इसका 180 रुपीस हमने क्या कर दिया माइनस कर दिया लेकिन द्रॉइंग माइनस करने के बाद भी 3,240 रुपीस और इसका 1,020 रुपीस और इसका 1,020 रुपीस और जिसको हम क्या करेंगे क्रेडिट करेंगे बिकास यह क्या करना है इनके लिए प्रॉफित है यह अमाउंट इनको कम्पनी से लेना है ठीक है इन दोनों को अमाउंट प्लस करके जो अमाउंट आएगा मतलब की 4,260 रुपीस यह कम्पनी को क्या करना है इनको देना है इसलिए कम्पनी के लिए लॉज है इसलिए लॉज है इसलिए लॉज विल बी चार्ज फर्म ए और बी दियर प्रॉफित शेरिंग रेशियो तो इ 1 में तो 3 x 4 जब करेगी तो क्या होगा 4 1s 4 0 और क्या हो जाएगा 4 4 6 24 ठीक है 1 0 4 6 24 20 4 5 20 1065 रुपीस इसका आएगा 1065 रुपीस नहीं आएगा 1065 को हम 3 से इंटू करेंगे 3 5 15 5 उपर एक जाता है 3 6 18 19 का 9 उपर एक जाता है 3 0 0 1 3 3 3 1 9 5 रुपीस इसका आया और इसी तरह सेम क्या करेंगे 1 यहां पर करेंगे तो 1065 क्या आएगा इसका आएगा ठीक है अब यह डेबिट होगा विकॉस क्यों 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 क्योंकि यह कंपनी को देना है कंपनी के लिए लौस है तो इसलिए हमने इसको डेबिट किया है ठीक है अब हम क्या करेंगे देखेंगे डेबिट वाला बड़ा है या क्रेडिट वाला बड़ा है तो एक के केस में हम देख सकते हैं क्रेडिट जादा है तो क्रेडिट में से जब हम डेविट को माइनस करेंगे तो 45 रुपीस का बैलेंस आरहा है इसको हम debit करेंगे ठीक है अब हमें पता चलिए कि हमें A को debit करना है और B को credit करना है ठीक है तो हम इसका adjustment entry pass करेंगे 20 capital account DR यहाँ पर DR होगा 45 रूपीस से to A's capital account 45 रूपीस ठीक है adjustment for omission of interest on capital and drawing ठीक है यह क्या हमने क्या किया है adjustment किया है जो capital और drawing हमने नहीं किया था entry ठीक है तो यह question हमारे यहीं तक था I hope आपको यह question समझ में आया होगा थोगा tricky question था tricky नहीं कह सकते same था थोड़ा सा क्या था बस अलग था कि इसमें थोड़ाइंग का amount जो था वो deduct पहले से नहीं किया हुआ था तो वह हमें क्या करना था add नहीं करना था बस इतना ही था तो I hope आपको यह question समझ में आया होगा अगर फिर भी आपको कहीं भी कोई भी problem है तो आप मुझे comment section में comment करके पूछ सकते हो thank you very much for watching my video and do like subscribe and share my channel thank you